आज के इस वीडियो लेक्चर में हम जो टॉपिक कवर करने वाले हैं theories of entrepreneurship, उद्यमशीलता के सिद्धांत। तो इस वीडियो लेक्चर में हम जानने वाले हैं कि Entrepreneurship की अलग-अलग थ्योरीज कौन-कौन सी हैं। तो आप वीडियो आखिरी तक देखिए और आपको वीडियो कैसा लगा अपना कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दीजिए। तो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Theories of entrepreneurship. तो अगर हम देखते हैं अलग-अलग टाइम में अलग-अलग थिंकर्स जो थे उन्होंने Entrepreneurship को लेकर अपने अपने विचार प्रस्तुत किए, अलग-अलग सिद्धांत दिए, ठीक है। तो जो ये प्रिंसिपल्स हैं हम उन्हीं पर बात करने वाले हैं कि जो अलग-अलग Entrepreneurship के बारे में जो प्रिंसिपल्स हैं अलग-अलग जो थिंकर्स ने दिए वो कौन-कौन से प्रिंसिपल हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले हम अगर बात करते हैं इनोवेशन थ्योरी, नवाचार सिद्धांत। तो देखो नाम से ही पता चल रहा है इनोवेशन, कुछ नया, ठीक है। तो इस थ्योरी को किसने दिया? इस थ्योरी को जोसेफ ए शुम्पीटर ने दिया, ठीक है। तो अब इस थ्योरी के क्या-क्या अजम्पशंस हैं? The entrepreneur is born with the desire to stabilize his own industry. ये थ्योरी क्या कहती है कि जो भी entrepreneur होते हैं, उद्यमी होते हैं, उनका जन्म किस लिए होता है? इस इच्छा से होता है कि वो एक इंडस्ट्री, एक उद्योग स्थापित करेंगे, ठीक है। The entrepreneur desire to do something new, उद्यमी कुछ नया करने की इच्छा रखता है, ठीक है। And the introduction of a new good which consumers are not at familiar, कि जो entrepreneur होते हैं कि नई चीजों से कस्टमर को, कंज्यूमर को आ, क्या करवाते हैं, इंट्रोड्यूस करवाते हैं, जिसका जो कंज्यूमर अभी तक उसका यूज नहीं करते थे, ठीक है। तो ये नई चीज लेके आते हैं और उनसे कस्टमर को इंट्रोड्यूस करवाते हैं। The introduction of a new method of production, की उत्पादन की एक नई विधि, एक नए तरीके की शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो कौन है? Entrepreneur, ठीक है। तो सबसे फर्स्ट थ्योरी जो हमने देखी शुम्पीटर की कौन सी थी? इनोवेशन थ्योरी, जिसमें क्या कहा गया कि जो भी entrepreneur है कुछ नया करने की इच्छा रखता है और जो कंज्यूमर के सामने नए नए प्रोडक्ट्स लेके आते हैं, ठीक है, और न्यू मेथड ऑफ प्रोडक्शन उसकी स्टार्टिंग करते हैं, ओके। और नेक्स्ट अगर थ्योरी हम देखते हैं theory of need of achievement, उपलब्धि की आवश्यकता का सिद्धांत। तो इस थ्योरी को किसने दिया? इस थ्योरी को दिया मैक्लेलैंड ने, इस थ्योरी को दी। और मैक्लेलैंड क्या कहते हैं इस थ्योरी के बारे में? उनका मानना है कि his assumptions is that the desire of high achievement, ठीक है, कि उच्च उपलब्धियों की इच्छा, कि व्यक्ति के मन में, इंसान के मन में जब वो चाहता है कि वो कुछ बड़ा हासिल करे, ठीक है, तो ये इच्छा ही, ये डिजायर ही क्या करती है कि उसको अंदर से मोटिवेट करती है, ठीक है, ताकि वो कुछ अच्छा कर सके। तो इसलिए वो अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस करता है और जल्द से जल्द कामयाबी को पाने की कोशिश करता है, ठीक है। तो यही चीज जो है theory of need of achievement क्या कहती है कि जब आप अचीवमेंट को पाना चाहते हैं, उपलब्धि को हासिल करना चाहते हैं, तो आप पूरे जोर शोर के साथ, ठीक है, आप पूरे तन मन से आप उसको पाने का एफर्ट करते हैं, प्रयास करते हैं, ठीक है। और जब तक आप उस चीज को अचीव नहीं करते तब तक आपकी कोशिश लगातार जारी रहती है, ठीक है, आप अपना बेस्ट परफॉर्मेंस देते हैं। इसके साथ साथ but for that the entrepreneur should have adequate capacity of imagination, thinking and developing new combination, ठीक है। लेकिन इसके लिए भी क्या जरूरी है, इसके लिए भी जरूरी है कि जो entrepreneur हो उसके पास क्या है कि कैपेसिटी ऑफ इमेजिनेशन, ठीक है, थिंकिंग, कि उसके पास कल्पना करने की, सोचने की वो काबिलियत हो। और इसके अलावा डेवलपिंग न्यू कॉम्बिनेशन, कि नए जो संयोजन है उसको विकसित करने की पर्याप्त उसको क्षमता हो। जैसे एक एग्जांपल के तौर पे हम देख सकते हैं कि पहले नॉर्मली आपको अगर खाना होता था तो रेस्टोरेंट में जाते थे, और पढ़ना होता था तो पब्लिक लाइब्रेरीज होती थी, ठीक है, वहाँ पे आपको जाके आप अपनी स्टडी करते थे। लेकिन कई बार होता था कि लाइब्रेरी में खाना अलाउ नहीं होता था, तो आपको भूख लगती थी, तो आपको ज़रूरी है कि आप अपना लाइब्रेरी से फिर आपको रेस्टोरेंट में जाना पड़ता था या घर पे आना पड़ता था। लेकिन फिर एक नया कंसेप्ट आया कि लाइब्रेरी रेस्टोरेंट टाइप में, कि लाइब्रेरी में खाने के लिए भी आपको चीज़ें अवेलेबल हो जाती हैं, ठीक है, आप पढ़ भी सकते हैं और साथ में खा भी सकते हैं। तो क्या था, एक नया कॉम्बिनेशन था, एक नई चीज़ थी जो पब्लिक के सामने इंट्रोड्यूस की गई उनकी हेल्प के लिए। ओके, अब नेक्स्ट थ्योरी हम देखते हैं, theory of recover the withdrawal of status, की स्थिति की वापसी को पुनः प्राप्त करने का सिद्धांत, रिकवर द विड्रॉल और स्टेटस, ठीक है। तो इसको अब जानते हैं। तो इस थ्योरी को किसने दिया, इस थ्योरी को एवरेट हेगन ने दिया। और हेगन जी क्या कहते हैं इस थ्योरी के बारे में, His assumption is that creativity of any suffering minority group in the society is the main source of entrepreneurship, कि उनकी धारणा है कि समाज में किसी भी पीड़ित अल्पसंख्यक समूह की रचनात्मक रचनात्मकता उद्यमशीलता का मुख्य स्रोत है। कि अगर हम सोसाइटी में देखें तो बहुत सारे लोग जो होते हैं सोसाइटी में, ठीक है, बेशक से उनकी इनकम इतनी अच्छी नहीं है, सोसाइटी में स्टेटस इतना अच्छा नहीं है, लेकिन उनकी क्रिएटिविटी होती है। आप आ, किसी बर्तन बनाने वाले को देखो जो मिट्टी से इतने सुंदर सुंदर बर्तन बना देता है, ठीक है, चाहे किसी आप लोहे का काम करने वाले को देखो कि लोहे से इतने सुंदर सुंदर चीजें बना देता है। तो उनका स्टेटस अच्छा नहीं होता लेकिन उनके पास काबिलियत होती है, ठीक है। तो वो ग्रुप भी महसूस करता है कि नहीं, अगर मुझे ऊपर आना है, ठीक है, मुझे एक स्टेटस को मेंटेन करना है और मुझे बाकी लोगों की तरह अपने स्टेटस को ऊपर उठाना है, और मैं अगर मैं चाहता हूं कि अगर दुनिया मुझे जाने, ठीक है, तो मुझे कुछ करना पड़ेगा। तो इस तरह के लोग भी अपनी क्रिएटिविटी के बेस पर, ठीक है, नए नए प्रोडक्ट जो है बनाते हैं, ठीक है, नए नए तरीके से बनाते हैं और धीरे धीरे अपने स्टेटस को इम्प्रूव करके एक आगे चलकर एक अच्छे entrepreneur बन जाते हैं, ठीक है। In this regard he is of the opinion that if due to any reason, ठीक है, the prestige of a community is reduced, then that group becomes very active and strong to retrieve it. जैसे मैंने बोला कि किसी भी कारण से, ठीक है, चाहे कास्ट बेस की बात करें, चाहे इनकम बेस की बात करें, जब इस ग्रुप, ये जो इस तरह का जो ग्रुप होता है उसको लगता है कि उसकी जो सोशल प्रेस्टीज खत्म हो रही है, कम हो रही है, तो ये जो ग्रुप होता है, ठीक है, जिसके पास क्रिएटिविटी होती है, तो ये ग्रुप पूरे एफर्ट्स के साथ, ठीक है, ऊपर आने का प्रयास करता है, मेहनत करता है, कोशिश करता है और धीरे-धीरे सोसाइटी में ये भी अपना एक रुतबा, ठीक है, अपना अपनी एक प्रतिष्ठा कायम करता है। किस बेस पर? अपने काम के बेस पर, अपने क्रिएटिविटी के बेस पर, अपने इनोवेशन के आधार पर, ठीक है। As a result many entrepreneur are born, ठीक है। जब आपकी कुछ करने की इच्छा होती है और जब आप एक पुअर फैमिली में आप जन्म लेते हैं और आपको लगता है कि नहीं, मुझे अब इस स्टेज पे नहीं रहना, मुझे ऊपर आना है, मैं मैं कुछ नया करना चाहता हूँ, तो इसी की वजह से entrepreneur जन्म लेते हैं, ठीक है। मतलब आपके अंदर की क्रिएटिविटी ही आपको एक entrepreneur बनाती है, ठीक है। तो it can be said that the low prestige of any social group is the root cause for the development of its personality and entrepreneurship. कि हम कह सकते हैं कि किसी भी सामाजिक समूह की कम प्रतिष्ठा उसके व्यक्तित्व और उद्यमिता के विकास का मूल कारण है। कि जब हमें लगता है कि दूसरों का स्टेटस अच्छा है और हमारा नहीं है, तो हम भी पूरा एफर्ट करते हैं कि नहीं, हमें भी उस स्टेटस पे आना है, तो हम पूरी एफर्ट के साथ मेहनत करते हैं, अपना बेस्ट देते हैं, ठीक है। तो धीरे धीरे इससे क्या होगा, हमारा जो स्टेटस होगा, हमारा जो प्रेस्टीज होगा, हम उसको मेंटेन करेंगे और एक हाई लेवल पे आ जाएंगे। नेक्स्ट थ्योरी हम देखते हैं बिहेवियर थ्योरी, व्यवहार सिद्धांत। तो इस थ्योरी को किसने दिया? जॉन कुंकेल ने इस थ्योरी को दी, ठीक है। तो कुंकेल जी क्या कहते हैं? He assumes that the entrepreneurial development of any society depends upon its past and existing economic social aspiration. कि ये मानते हैं कि किसी भी, अगर हम entrepreneurial development की बात करें, ठीक है, उद्यमशीलता के विकास की बात करें, तो इसके लिए जरूरी है कि एक सोसाइटी की क्या नीड है, ठीक है, चाहे हम पास्ट में सोसाइटी की क्या नीड थी और फ्यूचर में सोसाइटी की क्या नीड है। जैसे आ, मैंने आपको पहले भी बोला कि आज के टाइम में अगर हम अपने सोसाइटी की बात करें तो धीरे धीरे जैसे ऑनलाइन मार्केटिंग हो गई, ठीक है, कैब की सर्विसेज हो गई, तो आजकल आज चीज़ें जो है आपके घर पर सारी चीज़ें आपको अवेलेबल हो जाती हैं, ठीक है। इसके अलावा चाहे टैक्सी है, कैब है, वो भी आपके घर पे आ जाती है, ठीक है। आपको अगर फूड चाहिए तो वो भी आपके घर पे सीधा आ जाता है। तो जब जो एक entrepreneur होता है, जब उसको पता है कि सोसाइटी की नीड क्या है, उस चीज़ को ध्यान में रखकर ही वो नए नए प्रोडक्ट को लॉन्च करता है, ठीक है। तो entrepreneur development इस बात पर भी निर्भर करता है कि सोसाइटी की क्या नीड है, ठीक है, उसके सोशल एस्पिरेशंस क्या है। तो फिर entrepreneur क्या करते हैं, सोसाइटी की नीड को, एस्पिरेशन को पहले आइडेंटिफाई करते हैं और फिर उस संबंध में अपने न्यू न्यू जो इन्वेंशन है या नए नए प्रोडक्ट है उसको लॉन्च करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट entrepreneur ग्रुप थ्योरी, ठीक है, उद्यमी समूह सिद्धांत। तो इस थ्योरी को किसने दिया था? इस थ्योरी को फ्रैंक डब्ल्यू यंग ने दिया था, ठीक है। उनका क्या मानना था कि उनका मानना था कि the theory is based on the assumption that expansion of entrepreneur activities is possible only by entrepreneur group. कि जो भी अगर हम बात करते हैं उद्यमशीलता की बात करते हैं, entrepreneur ग्रुप की बात करते हैं, तो इस तरह का जो माइंडसेट होता है हर किसी के पास नहीं होता। क्रिएटिविटी जो माइंड है हर किसी के पास नहीं होता, और किस तरह से जो भी प्लान है उसको एग्जीक्यूट करना है तो ये चीज़ें हर किसी के पास नहीं होती। तो इसके लिए क्या होता है कि जो आ, इस तरह के जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं उनका एक ग्रुप होता है कि, और उस ग्रुप में सिर्फ कौन से लोग होते हैं, एक्सपर्ट लोग होते हैं, ठीक है, जो आ, क्या करते हैं कि आ, पूरी कोशिश करते हैं, मेहनत करते हैं और धीरे धीरे आगे आते हैं, ठीक है। तो this theory is based on the assumption that expansion of entrepreneur activities is possible only by entrepreneur group because they have specialities in is in the group and capacity to react. कि उनके पास सोचने की, समझने की, कुछ करने की कैपेसिटी होती है और जो सोचते हैं उसको एक्शन में लाने की, उसको अप्लाई करने की उनके पास क्षमता होती है, कैपेसिटी होती है, ठीक है। तो ये हर किसी का काम नहीं है, ये किसका काम है? ओनली जो है entrepreneur जो है उनका काम है, क्योंकि उनके पास वो सोचने की, समझने की और करने की क्षमता होती है, ओके। तो this it is evident that when any subgroup in a big society realize low status and position, then its capacity to react give birth to entrepreneurial behavior. कि इस तरह से समाज में कोई भी उस जो समूह है उसको लगता है कि उसकी जो स्टेटस है वो अच्छी नहीं है, तो वो लोग, ठीक है, एक नए आइडियाज के साथ, ठीक है, जैसे मान लो आपको, आप चाहते हो कि आपको कोई बिजनेस चलाना है, ठीक है, तो आप क्या करोगे, हर किसी को थोड़ा ना लोगे, आप पहले देखोगे ना कि कौन कौन से आपके पास लोग हैं जिनके पास वो माइंड है, जिनके पास वो काबिलियत है, तो आप ऐसे लोगों का एक ग्रुप बनाओगे और आप सब जब साथ मिलकर काम करोगे तो धीरे धीरे आप आगे बढ़ोगे और अपने गोल को अचीव करोगे। तो इस तरह का ग्रुप क्या हो गया, entrepreneur ग्रुप, ठीक है। इस तरह से सोशल चेंज थ्योरी की अगर हम बात करते हैं, this theory of entrepreneurship development has been propound by Max Weber. कि इस थ्योरी को किसने दिया था, मैक्स वेबर। और मैक्स वेबर ने क्या कहा था, for the first time he stated that the emergence and development of the entrepreneurs depend upon ethical values system of society. कि जो भी उद्यमी है उनका उद्भव और विकास किस पर डिपेंड करता है, कि जो सोसाइटी की जो वैल्यू सिस्टम है, ठीक है। बिल्कुल सोसाइटी का में चाहे हम कल्चर है, सोसाइटी का कल्चर की बात करें, चाहे हम रिलीजन की बात करें, तो इन सब का भी एक entrepreneur जो एक्टिविटी है उस पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है। मान लो एक एग्जांपल हम ऐसे भी देख सकते हैं कि आप मान लो बिल्कुल प्योर वेजिटेरियन है, ठीक है, आप जिस सोसाइटी में रहते हैं लोग प्योर वेजिटेरियन है और आप कोई फूड का कुछ काम करना चाहते हैं, तो क्या आपका जो वैल्यू है, आपका जो कल्चर है, तो आप उसके अकॉर्डिंग आप जो भी मान लो फूड का करेंगे तो चांसेस है कि आप वेजिटेरियन ही चीज़ें करें, जो वेजिटेरियन जो फूड है आप वही लॉन्च करें, आप नॉन वेज ना लॉन्च करें, क्योंकि आपके जो वैल्यूज हैं, जो कल्चर है, आपको चीज़ें नहीं करने की आ, मतलब आ, मतलब आ, कह सकते हैं कि आ, अंदर से मना करते कि नहीं ये चीज़ नहीं करनी चाहिए, ठीक है। तो कई बार आप आपका जो बिजनेस है, आप ठीक है, आपका जो काम है आ, वो, वो डिपेंड करता है कि आप किस सोसाइटी में हैं, आपके वैल्यूज क्या हैं, आपका कल्चर क्या है। नेक्स्ट अगर इकोनॉमिक थ्योरी की हम बात करते हैं, आर्थिक सिद्धांत, तो this theory has been propounded by Papuek और हासिस, ठीक है, कि पेपुएक एंड हासिस ने इस थ्योरी को दिया। तो ये क्या कहते हैं इस बारे में कि this theory is based on the assumption that entrepreneur development is the result of various economic motivation. तो बिल्कुल सही बात है कि इस तरह की अगर हम entrepreneurship की बात करें, ठीक है, entrepreneur एक्टिविटी की बात करें, तो जब हमें लगता है कि इस काम में बेनिफिट है, इस काम से हमें प्रॉफिट होगा, ठीक है, ये काम अच्छा है, इससे फ्यूचर में ग्रोथ मिलनी है, तभी हम उस काम को करते हैं। तो कहीं ना कहीं, ठीक है, इकोनॉमिक मोटिवेशन भी होती है। जब आपको लगता है यहाँ से हमें बेनिफिट होगा तभी आप करते हो, तो इकोनॉमिक मोटिवेशन या आप इसको कह सकते हो कि इनकम भी मायने रखता है कोई भी काम स्टार्ट करने के लिए, ठीक है, तभी तो आप एफर्ट करते हो, ठीक है। तो आज जो है हमने अलग-अलग थ्योरीज देखी entrepreneurship की, ठीक है। तो आप सब बताइए आपको वीडियो कैसा लगा, कमेंट करके जरूर बताइए। तो आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।